नमस्कार, VKBNews की सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। महाराष्ट्र में अब सुपरमार्केट और वॉक इन स्टोर्स में शेल्फ इन शॉप पद्धति से वाइन की बिक्री होगी। राज्य मंत्रिमंडल ने इसकी अनुमति दे दी है। वहीं देवेंद्र फडणवीस ने 12 विधायकों के निलंबन पर माननीय सुप्रीम कोर्ट के ऐतिहासिक फैसले का स्वागत करते हुए ट्वीट किया है, सत्यमेव जयते। तो प्रदेश कांग्रेस महासचिव सचिन सावंत ने टीपू सुल्तान मामले पर कहा कि राजनीतिक हस्तियों को चित्रित करने में धर्म को लाना, नफरत और ध्रुवीकरण का जहर फैलाना बीजेपी की विकृत राजनीति है। उधर नासिक जिले के मालेगांव में 28 कांग्रेसी नगर सेवकों ने शरद पवार की एनसीपी का दामन थाम लिया। साफ है कि आघाड़ी में मौका परस्ती का खेल जारी है। इसी बीच प्रदेश के सरकारी चिकित्सा महाविद्यालयों में प्राध्यापकों व सहयोगी प्राध्यापकों की ठेके पर नियुक्ति के लिए संशोधित कार्य पद्धति को राज्य मंत्रिमंडल ने मंजूरी दे दी है। इसी फैसले से गैर सेवानिवृत्त डॉक्टरों को भी ठेके पर नियुक्त किया जा सकेगा। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र में अब सुपरमार्केट और वॉक इन स्टोर्स में शेल्फ इन शॉप पद्धति से वाइन की बिक्री होगी। राज्य मंत्रिमंडल ने इसकी अनुमति दे दी है। हालांकि विधानसभा में नेता विपक्ष देवेंद्र फडणवीस ने कहा है कि यह सरकार महाराष्ट्र को मध्य राष्ट्र बनाने पर तुली है, इसे सहन नहीं किया जाएगा। हम इसका हर स्तर पर विरोध करते हैं। दूसरी सरकार का तर्क है कि वाइन मूल रूप से अंगूर से बनाई जाती है। राज्य में इन दिनों फलों, फूलों और शहद से भी वाइन बनाई जा रही है, इसलिए इस फैसले का फायदा राज्य के फलोत्पादकों, खासकर अंगूर उत्पादक किसानों को होगा। उनकी फसल को अच्छे दाम मिलेंगे और उन्हें अच्छी आमदनी होगी। राज्य की छोटी वाइनरी, जिनकी मार्केटिंग क्षमता नहीं है, सीधे सुपरमार्केट्स को अपना माल दे सकेगी। मुख्यमंत्री कार्यालय के एक बयान में कहा गया है कि सुपरमार्केट और आस पड़ोस की दुकानों में अलग स्टॉल पर आधारित व्यवस्था अपनाई जाएगी, जिनका क्षेत्रफल 100 वर्ग मीटर या उससे अधिक है और जो महाराष्ट्र की दुकान और प्रतिष्ठान कानून के तहत पंजीकृत है, वह वाइन बेची जा सकेगी। सरकार इसके लिए ई फोर लाइसेंस देंगी। इसकी फीस पाँच हजार रुपये सालाना होगी। इससे राज्य को अतिरिक्त राजस्व मिलेगा। साथ ही जो सुपरमार्केट शैक्षणिक और धार्मिक स्थलों के पास होंगे या शराबबंदी वाले जिलों में होंगे, वहाँ यह आदेश लागू नहीं होगा। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और मौजूदा नेता प्रतिपक्ष देवेंद्र फडणवीस ने बारह विधायकों के निलंबन पर माननीय सुप्रीम कोर्ट के ऐतिहासिक फैसले का स्वागत करते हुए ट्वीट किया है।
हे सत्यमेव जयते। भाजपा नेता और पूर्व मंत्री एडवोकेट आशीष शेलार ने भी सर्वोच्च न्यायालय के इस फैसले का स्वागत किया है। उन्होंने कहा कि यह फैसला लोकतंत्र की जीत है। आशीष शेलार को भी निलंबित किया गया था। महाराष्ट्र बीजेपी के अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने ठाकरे सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि महाराष्ट्र शासन ने बीते 27 महीनों में एक भी मुकदमा नहीं जीता है। बारह निलंबित विधायकों में से एक योगेश सागर ने भी सर्वोच्च न्यायालय के फैसले का स्वागत किया है। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र की ठाकरे सरकार अपने फैसलों के जरिए लोकतंत्र की हत्या करने में जुटी हुई है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले ने महाविकास आघाड़ी सरकार को आईना दिखाने का काम किया है। सांसद मनोज कोटक ने कहा कि ठाकरे सरकार जिस तरह से ठाकरे सरकार कानून को ताक पर रखकर चल रही थी, अब अदालत के इस फैसले के बाद वे कम से कम यह समझेंगे कि लोकतंत्र में मूल्यों को लेकर किस तरह से चला जाता है। इसके अलावा महाराष्ट्र सरकार को अदालत से हर दफा मिल रही फटकार पर भी आत्मचिंतन करने की जरूरत है। मुंबई में एक पार्क का नाम टीपू सुल्तान के नाम पर रखने का भाजपा जमकर विरोध कर रही है। भाजपा का दावा है कि टीपू सुल्तान ने हिंदुओं पर अत्याचार किया था, इसलिए उनका नाम किसी सरकारी प्रॉपर्टी के लिए पूरी तरह अस्वीकार्य है। हालांकि मालवनी में इस पार्क को उद्घाटन करने वाले महाराष्ट्र के मंत्री असलम शेख का कहना है कि हमेशा इस पार्क का नाम टीपू सुल्तान के नाम पर था और कोई नया नामकरण नहीं किया गया है। भाजपा के आरोपों का जवाब देते हुए प्रदेश कांग्रेस महासचिव सचिन सावंत ने कहा कि 2017 में कर्नाटक विधानसभा को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने टीपू सुल्तान के कार्यों का जिक्र किया था। क्या बीजेपी वह पूरी तरह भूल गई है? राजनीतिक हस्तियों को चित्रित करने में धर्म को लाना, नफरत और ध्रुवीकरण का जहर फैलाना बीजेपी की विकृत राजनीति है। सावंत ने कहा कि कोल्लूर में श्री मूकाम्बिका मंदिर में रोज शाम को साढ़े सात बजे टीपू सुल्तान के नाम पर आरती की जाती है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस, जिनकी होलोग्राम प्रतिमा का प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया, उन्होंने टीपू को शहीद बताया था और उनके मैसूर बाग को अपनी आज़ाद हिंद फौज के झंडे का हिस्सा बनाया था। वर्दी पर भी उसकी आकृति बनवाई थी। इसके बावजूद भाजपा की ओर से विरोधी भूमिका अख्तियार किया जा रहा है। यह दो तरफा आचरण का प्रदर्शन है। नासिक जिले के मालेगांव में 28 कांग्रेसी नगर सेवकों ने शरद पवार की एनसीपी का दामन थाम लिया। इनमें मालेगांव की मेयर ताहिरा शेख भी शामिल है। इन सभी 28 पार्षदों को महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजित पवार की मौजूदगी में पार्टी में शामिल करवाया गया। प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल और कैबिनेट मंत्री छगन भुजबल भी उपस्थित थे। इस दौरान अजित पवार ने इन नगर सेवकों का न सिर्फ स्वागत किया बल्कि उनका मार्गदर्शन भी किया। उन्होंने कहा कि आज से आप सभी राष्ट्रवादी के सैनिक हो चुके हैं और पूरी ईमानदारी के साथ पार्टी को बढ़ाने के काम में जुट जाइए। अजित पवार ने इन पार्षदों को यह भी कहा कि आप ऐसा कोई भी काम ना करें जिससे पार्टी की बदनामी हो। महाराष्ट्र में एक तरफ जहां नाना पटोले लगातार यह बयान देते रहते हैं कि राज्य में कांग्रेस की खोई हुई साख को वापस लाएंगे, लेकिन जिस तरह से मालेगांव के 28 पार्षदों ने कांग्रेस को राम राम बोला है, उससे तो लगता है कि मालेगांव में स्थानीय स्तर पर पार्षदों में कांग्रेस के प्रति नाराजगी है।
साथ ही यह भी साबित होता है कि महाराष्ट्र में सत्ता पर काबिज महाविकास आघाड़ी सरकार में शामिल तीनों दलों के बीच कोई खास सामंजस्य नहीं। मौका मिलते ही मौका परस्तों का खेल शुरू हो रहा है। प्रदेश के सरकारी चिकित्सा महाविद्यालयों में प्राध्यापकों व सहयोगी प्राध्यापकों की ठेके पर नियुक्ति के लिए संशोधित कार्य पद्धति को राज्य मंत्रिमंडल ने मंजूरी दी है। इस फैसले से गैर सेवानिवृत्त डॉक्टरों को भी ठेके पर नियुक्त किया जा सकेगा। संशोधित कार्य पद्धति के अनुसार सेवानिवृत्त अध्यापकों के साथ गैर सेवानिवृत्त अभ्यर्थियों को नियुक्त चिकित्सा शिक्षा आयुक्त के स्तर पर ठेके पर नियुक्त की जा सकेगी। यह नियुक्ति पैंसठ साल के बजाय अब सत्तर साल तक के लिए लागू रहेगी। सेवानिवृत्त अध्यापकों के ठेके पर नियुक्त के लिए उन्हें सामान्य प्रशासन विभाग के 17 दिसंबर 2016 के शासनादेश के प्रावधानों के अनुसार मानधन मिलेगा, जबकि गैर सेवानिवृत्त प्राध्यापकों को चंद्रपुर, गोंदिया, बारामती, नंदुरबार, धुलिया, यवतमाल, बीड़ के अंबेजोगाई, अलीबाग, सातारा, सिंधुदुर्ग, उस्मानाबाद जैसे नगर पालिका क और ड वर्ग के मनपा क्षेत्र के अस्पतालों में ठेके पर नियुक्ति के लिए प्रति महीने दो लाख रुपए मानधन प्रदान किया जाएगा, जबकि इन नगर पालिका और मनपा क्षेत्रों के अस्पतालों में सहयोगी प्राध्यापक के तौर पर नियुक्त किए जाने पर एक लाख पचासी हजार रुपये मानधन दिया जाएगा। विशेष उपचार के लिए नियुक्त किए जाने पर दो लाख तीस हजार रुपये मिलेंगे। वहीं शेष महाराष्ट्र के चिकित्सा संस्थाओं में गैर सेवानिवृत्त प्राध्यापकों को नियुक्त पर हर महीने एक लाख पचासी हजार रुपये मानधन मिलेगा, जबकि शेष महाराष्ट्र के अस्पतालों में गैर सेवानिवृत्त सहयोगी प्राध्यापकों को हर महीने एक लाख सत्तर हजार रुपये मानधन मिल सकेगा।
सर्वोच्च न्यायालय ने महाराष्ट्र विधानसभा द्वारा निलंबित किए गए भाजपा के 12 विधायकों के निलंबन को रद्द करते हुए तल्ख टिप्पणी में कहा कि विधानसभा द्वारा लिया गया फैसला असंवैधानिक है। वहीं केंद्रीय कर्मचारियों के लिए खुशखबरी है, उनके महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी व अठारह महीने के बकाया डीए पर भी बड़ा ऐलान किया जा सकता है। इसी बीच केंद्र सरकार एक ऐसी योजना पर काम कर रही है जिससे स्कूलों का कोरोना एहतियात बरतते हुए क्रमबद्ध तरीके से खोला जा सकेगा। उधर गुजरात के गांधीनगर जिले के एक गांव की तकरीबन आधी आबादी विदेश में जाकर बस चुकी है और अधिकतर घरों में ताला लगा है। तो अंतर्राष्ट्रीय भारत पाकिस्तान सीमा पर स्थित डेरा बाबा नानक सेक्टर में चंदू वडाला पोस्ट के पास पाकिस्तानी तस्करों व बीएसएफ के जवानों के बीच मुठभेड़ की खबर है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानें हमारे साथ। सर्वोच्च न्यायालय ने महाराष्ट्र विधानसभा द्वारा निलंबित किए गए भाजपा के 12 विधायकों के निलंबन को रद्द कर दिया है। कोर्ट ने तल्ख टिप्पणी करते हुए यह भी कहा कि विधानसभा द्वारा लिया गया फैसला असंवैधानिक है। अदालत ने यह भी कहा कि इन विधायकों का निलंबन सिर्फ उस वक्त चल रहे मानसून सत्र के लिए भी हो सकता था। बता दें कि महाराष्ट्र विधानसभा के पीठासीन अधिकारी भास्कर जाधव के साथ बीजेपी विधायकों द्वारा अपमानजनक बर्ताव करने की वजह से 6 जुलाई को 12 बीजेपी विधायकों को एक साल के लिए निलंबित किया गया था। इन विधायकों में आशीष शेलार, गिरीश महाजन, अभिमन्यु पवार, अतुल भातखलकर, नारायण कुचे, संजय कुटे, पराग अलवानी, राम सातपुते, हरीश पिंपले, जयकुमार रावल, योगेश सागर, कीर्ति कुमार बागड़िया का नाम शामिल है। इस मामले को लेकर भाजपा विधायक आशीष शेलार और अन्य विधायकों ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। सुप्रीम कोर्ट ने विधानसभा के फैसले पर टिप्पणी करते हुए कहा था कि यह फैसला निष्कासन से भी बुरा है। जस्टिस एम ए खानविलकर ने कहा था कि इस फैसले की वजह से इन निर्वाचन क्षेत्रों का कोई भी व्यक्ति सदन में अपने क्षेत्र का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता। विधानसभा का यह फैसला किसी एक सदस्य को नहीं, बल्कि पूरे निर्वाचन क्षेत्र को सजा देने के बराबर है। केंद्रीय कर्मचारियों के महँगाई भत्ते में जल्द ही बढ़ोतरी की घोषणा हो सकती है। इसके साथ ही उनके 18 महीने के बकाया डीए पर भी बड़ा ऐलान किया जा सकता है। अगर ऐसा होता है तो सरकारी कर्मचारियों के खाते में दो लाख रुपए तक आ सकते हैं। इससे एक करोड़ से अधिक केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स को फायदा होगा। केंद्र सरकार ने अपने कर्मचारियों को 18 महीने यानी 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 के बीच डीए का भुगतान नहीं किया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सरकार जल्द ही इस बारे में फैसला ले सकती है। इसके बाद केंद्रीय कर्मचारियों को एकमुश्त महँगाई भत्ते का भुगतान किया जा सकता है। लेवल वन के कर्मचारियों का डीए एरियर 11,880 से लेकर सत्ताईस हजार पाँच सौ चौपन रुपए तक है। इसी तरह लेवल 13 और लेवल 14 के कर्मचारियों के डीए एरियर के रूप में एक लाख चवालीस हजार दो सौ से दो लाख अठारह हजार दो सौ रुपए तक मिल सकते हैं। माना जा रहा है कि अगले कुछ दिनों में कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ इस मामले पर बात हो सकती है। साथ ही एरियर भुगतान को लेकर भारतीय पेंशन भोगी मंच ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चिट्ठी भी लिखी है। वहीं इस बार महँगाई भत्ते में तीन फीसदी बढ़ोतरी की जा सकती है। अगर ऐसा होता है तो केंद्रीय कर्मचारियों का कुल डीए इकतीस फीसदी से बढ़कर चौंतीस फीसदी हो सकता है। ऐसा होता है तो अब अठारह हजार रुपए की बेसिक सैलरी पर महँगाई भत्ता छह हजार एक सौ बीस रुपए हो जाएगा। इसी तरह अधिकतम सैलरी स्लैब वाले कर्मचारियों का डीए बढ़कर उन्नीस हजार तीन सौ छियालीस रुपए प्रति माह हो जाएगा। राजधानी दिल्ली और देश के कई हिस्सों में स्कूल खोलने की मांग जोर पकड़ रही है। महाराष्ट्र और हरियाणा में भी पेरेंट्स की मांग पर स्कूल खोलने की इजाजत दे दी गई है। इसी बीच केंद्र सरकार भी कोरोना से जुड़े प्रोटोकॉल के तहत स्कूल खोलने को लेकर एक मॉडल पर काम कर रही है। एक ऐसी योजना पर काम हो रहा है जिससे स्कूलों को कोरोना एहतियात बरतते हुए क्रमबद्ध तरीके से खोला जा सके। हरियाणा में एक फरवरी से दसवीं से बारहवीं तक के स्कूल खोलने को लेकर गाइडलाइन जारी कर दी गई है। उन्हीं स्टूडेंट्स को एंट्री मिलेगी जिन्होंने कम से कम एक डोज वैक्सीन ली होगी।
ऑनलाइन क्लास चलती रहेंगी। हालाँकि पेरेंट्स का एक अन्य वर्ग ऑनलाइन कक्षाओं को जारी रखने के पक्ष में रहा है। इसी बीच केंद्र सरकार ने कोविड संबंधी दिशा निर्देश 28 फरवरी तक बढ़ा दिए हैं और केंद्र शासित प्रदेशों तथा राज्यों से किसी भी तरह की ढिलाई नहीं बरतने को कहा है। गृह सचिव अजय भल्ला ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को लिखे पत्र में कहा है कि कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के कारण देश में कोरोना मामलों में बढ़ोतरी हुई है। हालाँकि अधिकांश सक्रिय मामले तेजी से ठीक हो रहे हैं और अस्पतालों में कम मामले हैं। फिर भी यह चिंता का विषय है कि 34 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 407 जिले में सकारात्मकता दर 10% से भी अधिक देखी जा रही है। गुजरात में मेहसाना के रास्ते पर पड़ने वाला गांधीनगर जिले का आखिरी गांव है डिंगुचा। इस गांव की तकरीबन आधी आबादी विदेश में जाकर बस चुकी है और अधिकतर घरों में ताला लगा है। पूरे गांव में जगह-जगह दीवारों पर चिपके कनाडा, यूएसए के लिए छात्रों का वीजा विज्ञापन दिखता है। 7000 आबादी वाले इस गांव की आधी संख्या यूएस, यूके या कनाडा में रहती है। ग्राम पंचायत रिकॉर्ड के अनुसार इस गांव के 3200 निवासी विदेश में रहते हैं। कहते हैं कि डिंगुचा गांव में पले बड़े बच्चों के दिमाग में आरामदायक जिंदगी जीने के लिए दो बातें फिक्स होती है। पहली, या तो वे विदेश की नागरिकता प्राप्त कर ले या फिर गांव और आसपास के इलाकों में इमिग्रेशन सर्विस की बढ़ती डिमांड को देखते हुए एजेंट बन जाए। यहाँ हर गली में इंटरनेशनल ट्रैवल एजेंट मिल जाएंगे। गांव में पंचायत अकाउंटेंट जयेश चौधरी ने कहा कि जिस पल कोई लड़का या लड़की 12वीं की परीक्षा पास कर लेता है तो वह यूएस या कनाडा उड़ान भरने के लिए तैयारी शुरू कर देता है। वह बताते हैं कि इसी आतुरता के चलते ही आधी से अधिक आबादी यूएस, कनाडा और यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया में बसी है। कभी-कभार विंटर वेकेशन में एनआरआई वापस यहाँ आते हैं। वे गांव के विकास में योगदान देते हैं। यहाँ पक्की सड़कें, दो बड़े स्कूल, अस्पताल, कम्युनिटी हॉल और बैंक की सुविधा किसी विकसित शहर की तरह ही है। एक बार फिर बीएसएफ ने पाकिस्तान तस्करों की कोशिश को नाकाम कर दिया। अंतर्राष्ट्रीय भारत पाकिस्तान सीमा पर स्थित डेरा बाबा नानक सेक्टर में चंदू वडाला पोस्ट के पास शुक्रवार को तड़के पाकिस्तानी तस्करों व बीएसएफ के जवानों के बीच मुठभेड़ हुई। दरअसल बीएसएफ के हेड कांस्टेबल ज्ञान सिंह यादव ने चंदू वडाला पोस्ट और पाकिस्तानी तस्करों की ओर से संदिग्ध हरकत देखते ही फायरिंग की। पाकिस्तानी तस्करों की ओर से भी फायरिंग की गई। इस दौरान एक गोली ज्ञान सिंह यादव के सिर व हाथ पर लगी और वह घायल हो गया। कांस्टेबल राजू विश्वास ने तत्काल मोर्चा संभाला और तस्करों पर जवाबी हमला किया। इसके बाद तस्कर मौके से भाग खड़े हुए। तस्करों के भागने के बाद बीएसएफ की ओर से मौके पर सर्च की गई। बीएसएफ को 47 पैकेट हीरोइन बरामद हुई, जिनका वजन करीब 47 किलो से ज्यादा होगा। इसी के साथ 7 पैकेट अफीम, 2 पिस्तौल, AK-47 की 4 मैगजीन तथा 74 राउंड, 44 राउंड, 3 एमएम पिस्तौल तथा इटली मेड बेरेटा पिस्तौल के 12 कारतूस बरामद हुए हैं। जवान यादव की हालत अभी स्थिर बताई जा रही है और उन्हें अमृतसर शिफ्ट कर दिया गया है।
डीआईजी ने बताया कि घनी धुंध के चलते पाकिस्तानी तस्करों की इसी घुसपैठ को बीएसएफ के जवानों ने नाकाम किया है। चीन के वुहान शहर के वैज्ञानिकों ने चेतावनी दी है कि एक नया कोरोना वायरस नियो को दुनिया में दस्तक दे चुका है। इससे संक्रमित प्रत्येक तीन में से एक मरीज की मौत हो सकती है। वहीं दक्षिण चीन सागर में चल रहे तनाव के बीच चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने यूक्रेन को लेकर रूस का खुला समर्थन किया है। इसी बीच पाकिस्तान की सेना ने करीब 30 घंटे तक छिपने के बाद आखिरकार मान लिया कि बलूच विद्रोहियों ने एक चेक पोस्ट पर भीषण हमला करके उसके कम से कम 10 सैनिकों को मार गिराया है। उधर भारत और फिलीपींस के बीच आज यानी 28 फरवरी को ब्राह्मोस मिसाइल सौदे को अंतिम स्वरूप मिलने जा रहा है। दोनों देश 375 मिलियन अमेरिकी डॉलर के सौदे पर हस्ताक्षर करेंगे। इसके अलावा अच्छी खबर यह है कि अरुणाचल प्रदेश से लापता हुए युवक को चीन की सेना ने भारतीय सेना को सौंप दिया है। पिछले दिनों ये युवक सीमा के पास से लापता हो गया था। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कोरोना के संक्रमण से जैसे ही कुछ राहत के आसार दिखते हैं कि नए वायरस की धमक सुनाई देने लगती है। अब चीन के वुहान शहर के वैज्ञानिकों ने चेतावनी दी है कि एक नया कोरोना वायरस नियोको दुनिया में दस्तक दे चुका है। इसमें संक्रमित प्रत्येक तीन में से एक मरीज की मौत हो सकती है। यह नया कोरोना दक्षिण अफ्रीका में मिला है। हालांकि राहत की बात यह है कि नया कोरोना वायरस अभी इंसानों में नहीं फैला है। रिपोर्ट के मुताबिक यह नियोको कोरोना वायरस मर्स को वायरस से जुड़ा हुआ है। सबसे पहले साल 2012 और 2015 में पश्चिम एशिया के देशों में इसके प्रकोप का पता चला था। दक्षिण अफ्रीका में अभी यह नियोको वायरस चमगादड़ के अंदर देखा गया है और यह अभी केवल पशुओं को संक्रमित कर रहा है। वुहान विश्वविद्यालय और चाइना अकादमी ऑफ साइंसेज के शोधकर्ताओं के मुताबिक इस नए कोरोना वायरस के इंसानों की कोशिकाओं को संक्रमित करने के लिए केवल एक म्यूटेशन की जरूरत है। शोध में कहा गया है कि इसके संक्रमण से बहुत ज़्यादा मरीजों की मौतें हो सकती है। यह आंकड़ा प्रत्येक तीन में से एक मरीज का हो सकता है। वर्तमान समय में यह इंसानों को संक्रमित करने में सक्षम नहीं है। हालांकि इसके खतरे को देखते हुए और ज़्यादा अध्ययन किए जाने की ज़रूरत है। इस जानकारी पर दुनिया भर से अलग-अलग प्रतिक्रियाएं आ रही है। यूक्रेन को लेकर रूस और अमेरिका समेत नाटो देशों में जंग के मंडराते काले बादलों के बीच चीन ने बड़ा खेल कर दिया है। दक्षिण चीन सागर में चल रहे तनाव के बीच चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने इस पूरे विवाद में खुलकर रूस का समर्थन किया है। वांग यी ने जोर देकर कहा है कि अमेरिका को रूस के वैधानिक सुरक्षा चिंताओं को गंभीरता के साथ लेना चाहिए। माना जा रहा है कि चीन ने इस मौके को भुनाते हुए रूस की सहानुभूति हासिल करने की कोशिश की है। उधर ड्रैगन के इस दाव से भारत की टेंशन बढ़ सकती है। विश्लेषकों का मानना है कि वांग यी ने यह बयान रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को खुश करने के लिए यह बयान दिया है। इससे पहले पुतिन ने कहा था कि यूक्रेन को नाटो का समर्थन रूस की सुरक्षा के लिए खतरा है।
रूस के यूक्रेन सीमा पर एक लाख सैनिकों को जमा करने के बाद अब तक चीन ने चुप्पी साध रखी थी और इतना कह रहा था कि दोनों पक्ष बातचीत के जरिए विवाद का समाधान करें। चीनी विदेश मंत्री के इस बयान के बाद यह भी साफ हो गया है कि अमेरिका और चीन के शीर्ष नेतृत्व के बीच वर्चुअल मुलाकात भी दोनों देशों के बीच तनाव कम नहीं हुआ है। उधर चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने तो तंज कसते हुए नाटो को शीत युद्ध का अवशेष बता दिया और कहा कि उसे कोल्ड वार की मानसिकता को छोड़ना चाहिए। दूसरी तरफ अमेरिका और उसके नाटो सहयोगियों का मानना है कि रूस युद्ध की ओर बढ़ रहा है। पाकिस्तान की सेना ने करीब 30 घंटे तक छिपाने के बाद आखिरकार मान लिया है कि बलूच विद्रोहियों ने एक चेक पोस्ट पर भीषण हमला करके उसके कम से कम 10 सैनिकों को मार गिराया है। पाकिस्तानी सेना ने एक बयान जारी करके बताया कि यह हमला ईरान सीमा पर बलूचिस्तान के केच जिले में हुआ। उसने कहा कि विद्रोहियों के हमले की चपेट में 10 सैनिक आ गए और उनकी मौत हो गई। इस जोरदार हमले में कई पाकिस्तानी सैनिक घायल भी हुए हैं। पाकिस्तानी सेना ने बताया कि यह खूनी हमला मंगलवार बुधवार की रात को हुआ। उसने दावा किया कि तीन बलूच विद्रोहियों को पकड़ा भी गया है। इस घटना में शामिल आतंकियों को पकड़ने के लिए धरपकड़ अभियान को तेज कर दिया गया है। पाकिस्तानी सेना ने कहा कि विद्रोहियों को किसी भी कीमत पर देश की धरती पर से खात्मा किया जाएगा। पाकिस्तानी सेना अक्सर बलूच नौजवानों को उनके घरों से उठा ले जाती है और उन्हें प्रताड़ित करती है। इससे बलूच जनता काफ़ी नाराज है। यही नहीं, बलूचिस्तान में पाकिस्तान की इमरान खान सरकार चीन की मदद से कई ऐसे प्रोजेक्ट चला रही है जिसका स्थानीय लोग जोरदार विरोध कर रहे हैं। इमरान खान सरकार उनकी आवाज़ को सुन नहीं रही है। माना जा रहा है कि पाकिस्तानी सेना ने इतने बड़े नुकसान को छिपाने का भरसक प्रयास किया, लेकिन मीडिया में तस्वीरें लीक हो जाने के बाद उसे दस मौतों को स्वीकार करना पड़ा है। भारत और फिलीपींस के बीच आज यानी 28 जनवरी को ब्रह्मोस मिसाइल सौदे को अंतिम रूप मिलने जा रहा है। फिलीपींस की नौसेना के लिए सुपरसोनिक मिसाइलों की खरीद को लेकर दोनों देश 375 मिलियन अमेरिकी डॉलर के सौदे पर हस्ताक्षर करेंगे। इस मौके पर फिलीपींस के शीर्ष रक्षा अधिकारी मौजूद रहेंगे, जबकि भारत का प्रतिनिधित्व उसके राजदूत करेंगे। हाल ही में फिलीपींस ने करीब सैंतीस दशमलव पाँच करोड़ डॉलर के सौदे पर मंजूरी की मोहर लगाई थी। यह सौदा क्वेजोन सिटी में फिलीपींस के राष्ट्रीय रक्षा विभाग में आयोजित होने वाले एक कार्यक्रम में किया जाएगा। फिलीपींस के रक्षा सचिव डेल्फिन लोरेंजाना भी शामिल होंगे। इस कदम से बड़े हथियारों के निर्यातक बनने के भारत के प्रयासों को और बल मिलेगा। साथ ही दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के लिए भारत और रूस द्वारा संयुक्त रूप से विकसित मिसाइल हासिल करने का मार्ग प्रशस्त कर सकता है। बताते चले कि 14 जनवरी को फिलीपींस ने अपनी नौसेना के लिए तट पर तैनात होने वाले जहाज रोधी मिसाइलों की आपूर्ति को लेकर ब्रह्मोस एयरोस्पेस के साथ सैंतीस दशमलव पाँच करोड़ डॉलर का अनुबंध किया था। यह रक्षा सौदा चीन के लिए सही नहीं माना जा रहा है। दरअसल फिलीपींस का दक्षिण चीन सागर में चीन के साथ विवाद है और उसके मरीन का इरादा ब्रह्मोस को तट आधारित एंटीशिप मिसाइल के रूप में इस्तेमाल करना है।
अरुणाचल प्रदेश से लापता हुए युवक को चीन की सेना ने भारतीय सेना को सौंप दिया है। पिछले दिनों ये युवक सीमा के पास से लापता हो गया था। कानून मंत्री किरेन रिजिजू ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। अरुणाचल प्रदेश के अपर सियांग जिले से 19 वर्षीय मिराम तारुन 18 जनवरी को लापता हो गया था। इसके बाद चीनी सेना पीएलए के वेस्टर्न थिएटर कमान के सोशल मीडिया अकाउंट पर वरिष्ठ कर्नल लोंग शाहुआ ने एक बयान जारी कर कहा कि हाल ही में हमने एक भारतीय युवक को चीनी भूभाग में अवैध प्रवेश करते हुए पाया था। सीमा नियंत्रण का उल्लंघन करने के मामले में उसे हिरासत में लिया गया और पूछताछ की गई। इस दौरान कोरोना महामारी को देखते हुए उसे अलग रखा और मानवीय सहायता दी गई। उन्होंने बताया कि भारतीय सेना ने हॉटलाइन पर उनसे लापता युवक की तलाश में मदद मांगी थी। हमने इस मामले में संवाद कायम रखा और गुरुवार को जरूरी प्रक्रिया पूरी करने के बाद युवक को भारतीय सेना को सौंप दिया गया है। चीनी सेना ने अपने बयान में कहा कि हम भारतीय सेना से द्विपक्षीय समझौते का सख्ती से पालन, सीमा पर अवैध प्रवेश नियंत्रण और सीमावर्ती इलाकों में स्थिति को प्रभावी बनाए रखने में सहयोग की अपील करते हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।